Blisstrading के डेली एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है, किस डायरेक्शन में हम लोग ट्रेड कर सकते हैं एक्सपायरी के दिन, ठीक है। गाइस मैंने क्या कहा था कि मैंने आपको लेवल दिए हुए थे निफ्टी में और बैंक निफ्टी में, ठीक है। आप देखेंगे कि उन लेवल्स को मार्केट ने किस तरह से रिस्पेक्ट किया है, ठीक है। मैंने कहा था जब तक तिरालीस हज़ार मार्केट नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग कॉल की तरफ नहीं जाएंगे, और डाउन साइड जब तक बयालीस हज़ार चार सौ नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग नीचे के लिए कोई भी ट्रेड नहीं लेंगे। आप देखेंगे मार्केट गैप डाउन खुली है ना। गैप डाउन खुलने के बाद मैंने कहा था कि गैप डाउन खुलने के सिनेरियो में अगर मार्केट रिकवर होती है, रिकवर होने के बाद कल की क्लोजिंग को तोड़ती है तो हम लोग ऊपर के लिए जाएंगे और हमारा जो पहला रेजिस्टेंस आएगा वो तिरालीस हज़ार ही रहेगा। और देखेंगे तिरालीस हज़ार से ही मार्केट ने रिएक्शन लिया, पूरा दिन मार्केट उसको तोड़ने की कोशिश की लेकिन नहीं तोड़ पाई, ठीक है। तो अभी कल के सिनेरियो में हमको कैसे ट्रेड करना है बैंक निफ्टी में, ठीक है। अभी आप देखेंगे 15 मिनट चार्ट में अगर हम देखें, ठीक है, तो अगेन तिरालीस हज़ार जो है हमारा एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आता है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक एम काइंड ऑफ पैटर्न दिख रहा है 15 मिनट चार्ट में, ठीक है। ये देखिए एम पैटर्न दिख रहा है। अब देखना है कि कल मार्केट कहाँ ओपन होती है, ठीक है। मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, ठीक है। फ्लैट खुलने के सिनेरियो में अगर मार्केट आज का जो लो है, ठीक है, आज का लो आप पकड़ लीजिए, ये देखिए लगभग लगभग बयालीस हज़ार सात सौ, ठीक है। इस लो को पकड़ लीजिए, आप 80 कर लीजिए, 680 कर लीजिए, ठीक है। बयालीस हज़ार सिक्स एटी के नीचे अगर मार्केट चलना शुरू होती है, ध्यान दीजिए, अगर मार्केट फ्लैट खुल के बयालीस हज़ार छः सौ अस्सी के नीचे चलना शुरू होती है तो हमारा जो पहला टारगेट आएगा वो लगभग लगभग बयालीस हज़ार पाँच सौ तक हम लोग ले सकते हैं, ठीक है। ये रहा 500, ठीक है। 500 के बाद सीधे 400 तक के लेवल हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। मार्केट फ्लैट खुल करके अगर 680 को तोड़ती है तो हमारा पहला टारगेट रहेगा 500, 500 के बाद सीधे 400, ठीक है। तो ये हमारे दो टारगेट रहेंगे डाउन साइड। और फ्लैट खुल के मार्केट ऊपर चलना शुरू होती है तो अगेन तिरालीस हज़ार का लेवल टूटने का हम लोग वेट करेंगे, ठीक है। जब तक तिरालीस हज़ार मार्केट नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग ऊपर का कोई भी व्यू नहीं बनाएंगे, ठीक है। ये ये कंडीशन मैंने फ्लैट खुलने के सिनेरियो में बताया है, ठीक है। मान लीजिए मार्केट बड़ा गैप अप खुलती है, ठीक है। गैप अप खुलने के बाद, ठीक है, मार्केट मान लीजिए गैप अप खुलती है और पूरा दिन यहाँ पे कंसोलिडेट करती है। गैप अप खुलने के सिनेरियो में कैसे करेंगे, अपन वेट करेंगे फर्स्ट हाफ कंप्लीट होने का, ठीक है। फर्स्ट हाफ कंप्लीट होने दीजिएगा, फिर सेकेंड हाफ में मार्केट जो भी प्राइस एक्शन बनाएगी या जो जिस भी डायरेक्शन में मार्केट ब्रेकआउट देगी ऊपर या नीचे, उस रेंज के ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे हम लोग ट्रेड लेंगे, ठीक है। ये मैंने कौन सा सिनेरियो बताया, गैप अप और गैप डाउन के सिनेरियो, दोनों ही सिनेरियो में, ठीक है। गैप अप के सिनेरियो में भी हमको वेट करना है सेकेंड हाफ के लिए और गैप डाउन के सिनेरियो में भी, ठीक है।
तब हम लोग कैसे ट्रेड करेंगे कि यहाँ पे आप रेंज बनने दीजिए, या जहाँ भी मार्केट जाए, गैप अप खुलने के बाद या गैप डाउन खुलने के बाद मार्केट किसी भी डायरेक्शन में जाएगी, फिर हम लोग उसका रेंज बनने का वेट करेंगे और सेकेंड हाफ में उस रेंज के ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे हम लोग ट्रेड करेंगे, ठीक है। तो यही सिंपल ट्रिक है, है ना। ज़्यादा अभी हम लोग इसको वो नहीं करेंगे, क्या कॉम्प्लिकेट नहीं करेंगे किस तरह से हमको कल एक्सपायरी है तो एकदम ऐसा ट्रेड लेंगे वैसा ट्रेड लेंगे, नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर हम लोग सिंपल तरीके से ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर मार्केट हमारे बनाए हुए सेटअप पे काम करती है तब हम लोग फिर उस पर ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। ये डिसिप्लिन आना बहुत ज़रूरी है मार्केट में। अगर आप इस डिसिप्लिन से काम करेंगे तभी हम लोग मार्केट में लंबे समय के लिए टिक पाएंगे, ठीक है। अगर ये सोच के कि कल एक्सपायरी है, हमको ट्रेड चाहिए ही चाहिए, करना ही है, फिर मार्केट आपको कुछ भी दिखा रही है और फिर यहाँ कुछ भी रिएक्शन हो रहा है, तो उस चक्कर में ना हम लोग को लॉस होगा और हम लोग कैपिटल से माइनस होंगे, ठीक है। तो हम लोग जो एनालिसिस करके जा रहे हैं, जो होमवर्क करके जा रहे हैं, मार्केट उस हिसाब से बिहेव करेगी, तब हम लोग यहाँ पे अपन अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे और उस पर स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉस लगा के अपना प्रॉफिट का वेट करेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से काम किया जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए निफ्टी देख लेते हैं। बहुत सही। अब देखेंगे निफ्टी भी पूरा दिन साइडवेज रहा। आज निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों ही साइडवेज रहा, ठीक है। निफ्टी में मैंने कहा था कि 18,200 जब तक नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग ऊपर का कोई भी पोजीशन नहीं बनाएंगे। आप देखेंगे कि मार्केट आज जो है गैप डाउन खुली, गैप डाउन खुलने के बाद लगभग 18,060 के बाद जो है 18,160 तक गई, लगभग 100 पॉइंट के रेंज में ही निफ्टी ने यहाँ पे पूरा दिन ट्रेड किया है, ठीक है। 100 पॉइंट तो दूर हो गया। आप देखेंगे कि ये जो लेवल है लगभग लगभग अट्ठारह हज़ार अट्ठारह हज़ार अस्सी से लेके लगभग लगभग अट्ठारह हज़ार एक सौ पचास, एक सौ साठ, लगभग लगभग साठ से सत्तर पॉइंट के बीच में मार्केट पूरा दिन यहाँ पे साइडवेज रही, ठीक है। तो ऐसे मार्केट में ना हमारा बहुत सारा एसएल जाता है और उस चक्कर में हमारा फिर क्या होता है, ओवर ट्रेड के कारण हमारे लॉसेस बड़े हो जाते हैं। तो ऐसे साइडवेज मार्केट एनालिसिस करने के लिए ना क्या होता है कि हम जो लेवल दिए होते हैं, ठीक है, उन्हीं लेवल के ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे जब आप काम करेंगे ना तब आप इन साइडवेज मार्केट से बच पाएंगे, ठीक है। जैसे कि हमने लेवल शेयर किया था डाउन साइड के लिए, जब तक मार्केट यहाँ पे 970 नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग नीचे के लिए नहीं जाएंगे और सीधे ऊपर क्या 18,200 नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग ऊपर के लिए कोई पोजीशन नहीं बनाएंगे, ठीक है। अब हम लोग कल कैसे ट्रेड कर सकते हैं, कल एक्सपायरी है, ठीक है, कैसे ट्रेड करना है। मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद अगेन जब तक 200 को नहीं तोड़ेगी तब तक हम लोग कॉल की कोई भी पोजीशन नहीं बनाएंगे। मान लीजिए मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुल के फर्स्ट हाफ में अगर यहाँ पे रेंज बनाती है लगभग 200 के आसपास और फिर उस रेंज का ब्रेकआउट होता है, तब हम लोग फिर ऊपर के लिए और पोजीशन बनाएंगे, ठीक है। डाउन साइड के लिए कैसे करना है, मान लीजिए मार्केट फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद नीचे चलना शुरू होती है, उस रेंज में जो बनेगा सेकेंड हाफ में, ठीक है, सेकेंड हाफ में जो भी रेंज बनेगी, रेंज का ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे हम लोग ट्रेड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। ये फ्लैट खुलने के सिनेरियो में बताया मैंने, है ना।
निफ्टी, बैंक निफ्टी का सिनेरियो थोड़ा अलग है, निफ्टी का सिनेरियो थोड़ा अलग है, है ना। निफ्टी में हम लोग वेट करेंगे सेकेंड हाफ में कि जो भी रेंज बनेगा या जो भी प्राइस एक्शन बनेगा, डब्लू बने चाहे एम बने, हम लोग उस पैटर्न के हिसाब से फिर हम लोग ट्रेड लेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे फ्लैट खुली तो नीचे चल रही है तो हम लोग यहाँ तक ले लेंगे, ऐसा नहीं करेंगे। जब तक लेवल नहीं टूटेगा या फिर फर्स्ट हाफ के बाद सेकेंड हाफ में रेंज नहीं बनेगी तब तक हम लोग निफ्टी में कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। और यही सेफ तरीका है अभी फिलहाल ट्रेड करने का, ठीक है। मार्केट बहुत दिन से हमको अच्छा ट्रेड दे रही थी, ठीक है। अच्छा trade in the sense directional trade मिल रहा था, आप देखेंगे कंटिन्यू यहाँ पे सेलिंग होते हुए आ रही थी, फिर एक अच्छा बाउंस भी मिला हमको। अब यहाँ पे हमको क्या होता है ना, जब मार्केट दो तरफा मूव दे देती है, आपको पहले अच्छा सेल साइड मूव मिला फिर एक बाइंग साइड, तो हमको यहाँ पे ना साइडवेज मार्केट दिख सकता है, ठीक है। तो कल एक्सपायरी है ज़रूर है, लेकिन हो सकता है कल मार्केट में ज़्यादा वॉलेटाइल मूवमेंट हमको देखने को ना मिले, ठीक है। तो रेंज का वेट करिएगा, सेकेंड हाफ का वेट करिएगा और उसी पे ही ट्रेड करिएगा, ठीक है guys. Thank you very much. Channel को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और भी लोगों तक पहुंचाइएगा। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं लाइव मार्केट सिनेरियो के लिए, जहां पे हम चार्ट से रिलेटेड, स्टॉक से रिलेटेड अपने आइडिया शेयर करते रहते हैं, जिससे आपको और भी मदद मिलती है। Thank you very much guys. Channel को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और भी लोगों तक पहुंचाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।